लास्ट लेक्चर में हम ये जान गए थे कि लिनक्स यूनिक्स से कैसे बना है और थोड़ा बहुत उसमें डिफरेंस भी देखा था हमने। इसमें देखेंगे लिनक्स के overview के बारे में और बेसिकली हम स्टडी करेंगे Structure कैसा होता है लिनक्स का। तो लिनक्स में ये भी जानते हैं कि कोई भी प्रोग्रामर्स है वो कर्नल को मॉडिफाई करके एक नया operating system बना सकता है, उसे हम डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। इसी तरह से वो अपना एक नया ड्राइवर भी बना सकता है, किसी भी डिवाइस के लिए नया ड्राइवर अपने अकॉर्डिंग ड्राइवर को क्रिएट किया जा सकता है। और इसी कारण से जो एंड्रॉयड एंड्रॉयड operating system है ऐसे ही बना था। एंडी रोबिन ने इसको बनाया था। उन्होंने क्या किया था कि रेड हैट एक सर्वर साइड operating system है और उबंटू डेस्कटॉप operating system है, दोनों से मिलके एंड्रॉयड को बनाया था। इसके बेनिफिट भी हम जानते हैं, जैसे कि ये ओपन सोर्स operating system है। ओपन सोर्स मतलब ये है कि मॉडिफाई कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल रहता है। और बहुत सारे इसके मिलियंस ऑफ एप्लीकेशन अवेलेबल हैं, कुछ फ्री हैं कुछ पेड हैं। पेड फिर भी बहुत मिनिमम है। और इसमें किसी भी एंटीवायरस की ज़रूरत नहीं होती, सिक्योर होता है हंड्रेड परसेंट एंड रोबस्ट होता है। रोबस्ट सिक्योर का जैसे एंड्रॉयड है सिक्योर होता है। रोबस्ट की बात करते हैं तो रोबस्ट का मतलब ये होता है कि ये मतलब नॉर्मल कंडीशन में तो वर्क करता ही है, कभी-कभी अनयूजुअल कंडीशन में भी काम करता है। जैसे एग्जांपल लेते हैं कि आपके कोई साइट है, कोई भी साइट आप ओपन कर रहे हैं तो देखते हैं कि मोबाइल पे भी सपोर्ट करती है और हमारे डेस्कटॉप मोड में भी सपोर्ट करती है। कुछ ऐसी साइट होती हैं, कुछ एप्लीकेशन होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं जो मोबाइल पे सपोर्ट नहीं करते, वो हमारे केवल पीसी पे ही काम करते हैं। कुछ ऐसी साइट होती हैं जो आप ब्राउज़र पे ओपन करते हैं मोबाइल पे तो सपोर्ट नहीं करती हैं, लेकिन जो रोबस्ट होती हैं वो दोनों में सपोर्ट करती है, उसे हम लाइट प्रॉपर्टी भी बोलते हैं। मेगा कंपनीज जैसे गूगल, अमेजॉन, फेसबुक, ये अपने सर्वर के लिए लिनक्स का यूज करते हैं। और सबसे बेटर क्वालिटी ये होती है लिनक्स के बारे में कि इसका जो भी सर्वर्स होता है इसको हम विदाउट रिबूट किए ये रन करता रहता है, रिबूट कर, बूट करने की ज़रूरत नहीं रहती है। पोर्टेबल होता है, वर्सेटाइल एंड सिक्योर आप जानते हैं। Support for almost all programming language. हाँ, इसकी जैसे कुछ operating system होती हैं जो कुछ एप्लीकेशंस हैं या कुछ एंड्रॉयड के पहले बात करते हैं तो कुछ मोबाइल्स की operating system ऐसी थी जो आपके कुछ वीडियोस को सपोर्ट नहीं करती थी या कुछ प्रोग्राम्स हैं जो सपोर्ट नहीं रहते थे, केवल उनके ही प्रोग्राम सपोर्ट होते थे। तो एंड्रॉयड ने ये सारी फैसिल मतलब प्रॉब्लम थी उनको सॉल्व कर दिया है। Structure या architecture की बात करें तो जो एंड्रॉयड का एंड्रॉयड या लिनक्स का architecture होता है वो सेम एज operating system की तरह ही होता है जो नॉर्मल operating system का होता है। जैसे कि पहले हमारा hardware रहेगा, hardware के ऊपर रहेंगे उसमें operating system, फिर operating system के रहेंगे लाइब्रेरीज, लाइब्रेरीज के बाद रहेंगे हमारे यूजर प्रोग्राम्स और फिर यूज़र रहेगा, इस तरह से रहता है ना। तो Linux system can be regarded as a kind of pyramid. हाँ, एक पिरामिड की तरह इसे रिगार्ड किया जाता है कि जिसमें बॉटम पे hardware रहेगा, hardware तो उसमें डायरेक्ट उसी पे देखते हैं, डायग्राम पे बताते हैं आपको।
हम्म, ये Linux operating system का hardware है, वो Structure है। तो इसमें देखिए बॉटम पे hardware है, सभी operating system में रहते हैं। hardware में जैसे CPU हो गया, memory हो गया, डिस्क हो गया, टर्मिनल्स, टर्मिनल्स कनेक्टर्स होते हैं जो जिसमें कनेक्ट किया जाता है वो टर्मिनल्स कहलाते हैं। उसके ऊपर रहेगा हमारा Linux operating system. तो जो operating system होता है वो बेसिकली कॉल सिस्टम इंटरफेस या सिस्टम कॉल प्रोवाइड कराता है कि कोई भी प्रोग्राम्स है कैसे मतलब user mode से kernel mode में एंट्री कर सकता है या जो भी फाइल्स हैं उनको कैसे मॉडिफाई कर सकता है। तो सिस्टम कॉल का काम क्या होता है कि जो भी यूज़र प्रोग्राम्स है उनको परमिशन देता है कि वे फाइल्स को, प्रोसेस को या किसी भी अदर रिसोर्स को क्रिएट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, उन्हें मॉडिफाई कर सकते हैं। ये फैसिलिटी सिस्टम कॉल के द्वारा ही प्रोवाइड कराई जाती है। तो कोई प्रोग्राम है वो सिस्टम कॉल कैसे बनाता है, उसको बनाने के लिए वो आप एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे इंटरप्ट होता है ना, सी ओ में इंटरप्ट होता है। इंटरप्ट में क्या रहता है कि कोई भी प्रोग्राम इंटरप्ट तब क्रिएट करता है जब वो सी पी यू जैसे बिजी है किसी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने में, उसी समय पे कोई किसी दूसरा, मान लीजिए आप कंप्यूटर पे पेन ड्राइव लगाते हैं तो पेन ड्राइव एक तरह का क्या है, इंटरप्ट है सीपीयू के लिए, क्योंकि सीपीयू कर रहा है अपने सिस्टम के प्रोग्राम को एग्जीक्यूट, सडनली कोई दूसरा नया प्रोग्राम बाहर से आया तो वो एज ए इंटरप्ट ट्रीट किया जाएगा। तो सीपीयू क्या करेगा, उस नए प्रोग्राम को मतलब इंटरप्ट को सर्विस करने के लिए जो पुराना प्रोग्राम जो करंट में रन कर रहा है उसको पॉज कर देगा और इंटरप्ट को सर्विस देगा, जिससे कोई भी यूजर प्रोग्राम्स है वो kernel mode में प्रोसेस या फाइल्स को मॉडिफाई कर सके। तो इंटरप्ट की जैसी सर्विस होती है तो जो भी प्रोग्राम करंट में रन कर रहा था वो फिर से रिज्यूम हो जाता है। तो इसमें क्या रहता है कि जो भी प्रोग्राम्स है वो kernel mode में जाना चाहता है तो वो आर्गूमेंट, फंक्शन के आर्गूमेंट उनको रजिस्टर में पुश करेगा। रजिस्टर में पुश करने के बाद सीपीयू के पास एज ए ट्रैप इंस्ट्रक्शन आएगा तो सीपीयू उसको फिर सर्विस प्रोवाइड करा देगा। और बाकी Linux operating system के फंक्शन होते हैं तो वो नॉर्मल operating system के फंक्शन होते हैं, जैसे प्रोसेस को मैनेज करना, memory मैनेज करना, फाइल, फाइल को मैनेज करना या I/O डिवाइस को मैनेज करना। थोड़ा डिफरेंस जान लेते हैं कि user mode और kernel mode क्या होते हैं। तो kernel mode जो होता है इसे हम प्रिविलेज मोड भी कहते हैं या सुपर user mode भी कहते हैं। ये केवल operating system में ही होता है और इसको केवल operating system ही, मतलब इसमें फाइल में कोई चेंज करना हो तो ऑपरेटिंग ओएस को ही सारे राइट होते हैं, इसमें कोई भी यूज़र प्रोग्राम इसको मॉडिफाई नहीं कर सकता। लेकिन जो user mode होता है जिसमें यूज़र के प्रोग्राम्स मॉडिफाई होते हैं। बाकी kernel mode में जो भी प्रोग्राम्स हैं या फाइल्स हैं जो रेस्ट्रिक्टेड रहती हैं वो इसमें मॉडिफाई होती हैं, user mode में वो मॉडिफाई नहीं होती हैं। जैसे एग्जांपल लेते हैं आपके एंड्रॉयड मोबाइल्स में या कंप्यूटर में देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी फाइल्स होती हैं जो स्टोर रहती हैं, जिन्हें हमें पता होता है कि ये किसी काम की नहीं है, लेकिन वो वो वही फाइल्स होती हैं जो kernel mode में केवल मॉडिफाई होती हैं, उन्हें ओ एस ही मॉडिफाई कर सकता है। अगर आप उन्हें डिलीट करने की कोशिश भी करेंगे तो क्या होगा, या तो आपका operating system करप्ट हो जाएगा या फिर कुछ अनयूजुअल रिजल्ट प्राप्त होंगे, मतलब कुछ प्रोग्राम रन नहीं करेंगे, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो operating system के जस्ट ऊपर हमारे पिरामिड में होता है सेकंड पार्ट, जिसे बोलते हैं हम स्टैंडर्ड लाइब्रेरी। स्टैंडर्ड लाइब्रेरी में क्या होता है कि लाइब्रेरी इंटरफेस प्रोवाइड कराता है, जिसमें बहुत सारे फंक्शन होते हैं, उनको ये लिए रहता है। जैसे कि प्रोग्राम का आप ओपन कर सकते हैं, किसी प्रोसेस को क्लोज करना, फाइल्स को रीड करना, राइट करना। एक होता है हमारा fork. fork ये लिनक्स में ही होता है, इसे हम सिस्टम कॉल भी कहते हैं, जो जिसमें क्या इसका काम होता है कि एक प्रोसेस जो मतलब करंट में प्रोसेस रन कर रही है वो अपने टाइप की दूसरी प्रोसेस बना सकती है। तो इसमें क्या होता है, इसे रेप्लिकेशन भी बोलते हैं। इसमें क्या रहता है, कोई प्रोसेस है उसे हम पेरेंट पेरेंट प्रोसेस कहेंगे, वो अपनी चाइल्ड प्रोसेस बना सकती है जो उसी के टाइप की होगी। इसी तरह से मल्टीपल प्रोसेस क्रिएट होती है fork से। उसके बाद नेक्स्ट होता है standard util standard utility programs. इसमें कुछ प्रोग्राम्स होते हैं यूजर जिसमें जिनसे जिनके थ्रू यूजर ओएस से कनेक्ट होता है, जैसे shell होता है, editors होते हैं और कंपाइलर्स होते हैं। तो ये दो तरह के होते हैं जो यूटिलिटी प्रोग्राम्स होते हैं जिनके थ्रू यूजर कर्नल से operating system से कनेक्ट होता है। तो पहला रहता है हमारा command line interface. Command line हम लोग जानते हैं, कमांड लाइन का मतलब होता है कि जो keyboard के थ्रू आप इनपुट दें सिस्टम को, और सी एल आई बोलते हैं इसको। और दूसरा होता है graphical user interface G U I. इसमें क्या रहता है, आप माउस माउस के थ्रू सिस्टम को इनपुट दे सकते हैं। तो इसमें जो shell आता है वो हमारा कमांड लाइन में आता है, जैसे एम एस डॉस में होता है, कमांड प्रॉम्प्ट होता है, इसी तरह से इसमें shell होता है। जो shell क्या करता है कि कर्नल और यूजर के बीच में इंटरफेस प्रोवाइड कराता है। तो कोई भी एप्लीके आप टाइप करते हैं तब जाके वो इन्फॉर्मेशन पहुंचती है। editors होते हैं, ये टेक्स्ट फाइल को प्रोसेस करने के लिए होता है। कुछ फाइल मैनिपुलेशन के भी प्रोग्राम्स होते हैं। और जी यू आई में आएगा हमारा, जैसे कि आप डेस्कटॉप पर देख सकते हैं तो एंड्रॉयड इसका एग्जांपल है, उबंटू भी एग्जांपल है, डेबियन इसका एग्जांपल है। बाकी shell कमांड लाइन की बात करें तो उसमें रेड हैट है या काली लिनक्स है, ये सब इसमें आते हैं।